क्या हमारा देश भयानक आर्थिक मंदी के दौर में फंस गया है? जी हाँ, अब तो नीति आयोग के अध्यक्ष ने भी इस बात की पुष्टि कर दी है। सरकार के थिंक टैंक माने जाने वाले नीति आयोग ने यह कहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था 70 साल के सबसे बुरे दौर से गुजर रही है। नीति आयोग की यह टिप्पणी बेहद मायने रखती है, खासकर इस समय जबकि बाजार में हाहाकार मचा हुआ है। शेयर बाजार डूब रहा है, ऑटोमोबाइल सेक्टर की वाट लगी हुई है और टेक्सटाइल इंडस्ट्री वाले भी रो रहे हैं। यानी जिधर देखो उधर हाहाकार ही हाहाकार मचा हुआ है। आखिर इसकी क्या वजह है? सवाल इस बात का है कि ये हो क्या रहा है? क्या सरकार इस मामले में कोई कदम नहीं उठा रही है? नीति आयोग ने यह भी कहा है कि इस सुस्ती को दूर करने के लिए अतिरिक्त कदम उठाने और निजी क्षेत्र का डर खत्म करने के प्रयास करना होंगे। आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार का कहना है कि वित्तीय क्षेत्र में जारी संकट का असर अब आर्थिक विकास पर भी दिखने लगा है। उन्होंने कहा, पिछले सत्तर वर्षों में वित्तीय क्षेत्र की इतनी बदतर हालत कभी नहीं रही। हालत तो ये है कि निजी क्षेत्र में अभी कोई किसी पर भरोसा नहीं कर रहा है, न ही कोई किसी को कर्ज देने को तैयार है। हर क्षेत्र में पैसों को जमा किया जा रहा है। इन पैसों को बाजार में लाने के लिए सरकार को अतिरिक्त उपाय करने होंगे। कुल मिलाकर नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार की इस टिप्पणी के बाद यह जाहिर हो गया है कि हमारी अर्थव्यवस्था गंभीर आर्थिक संकट के दौर से गुजर रही है। कुल मिलाकर बाजार से जो आंकड़े सामने आ रहे हैं उसमें बेरोजगारी की दर लगातार बढ़ रही है। कंपनियां अपने कर्मचारियों को ले ऑफ दे रही है, उन्हें नौकरी से निकाल रही है। यहां तक कि पांच रुपए का बिस्किट बेचने वाली पार्ले जी कंपनी भी संकट के दौर से गुजर रही है। उसने दस हजार कर्मचारियों की छंटनी कर दी है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर हालत यह है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में भयानक मंदी है, कहीं कोई उठाव नहीं दिख रहा है और यह कहा जा रहा है कि इन सब के पीछे सरकार की नीतियां कहीं न कहीं समस्या की जड़ में सामने आ रही है। पहले नोटबंदी, उसके बाद जीएसटी और उसके बाद वैश्विक मंदी, इन सब का भी असर इन पर हो रहा है। और हालत यह है कि देश में मौद्रिक संकट खड़ा हो गया है, यानी नकदी का संकट जिसे कहा जाता है वह भी खड़ा हो गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.